जहिन दोस्तों, मेरा नाम है राहुल परमार, पुराने वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोगों ने डिसकस किया था इंटीरियर ओप दी अर्थ के बारे में, अर्थ के इंटीरियर में क्या है, हमने अलग अलग बैसिस पर देखा था, हमने पता चला था कि देट हेवियर मेट जो है वो अर्थ के innermost area के अंदर है और जो lighter materials है वो सारे lighter materials अर्थ की outer crust पर है उसके बाद हमने formations देखे थे continent के किस तरीके से continent बने थे उसके regarding अलफ्रेड वेगनर ने जो theory दी थी that is the continental drift theory उस continental drift theory के बारे में हमने बात की उसके regarding कुछ evidences देखे कुछ force देखे जो की responsible थे about the drifting of the continent उसके बाद मैंने आपको कल कुछ questions दिये थे उन questions के answer आप सभी लोगों ने comment box में किये मैंने देखा लगभग सभी के सारे answer सही थे बट एक question जिसमें सभी लोग mistake कर रहे थे या फिर most of people जिसके अंदर गलतिया कर रहे थे वो question यह था कि हमारे solar system का hottest planet कौन सा है तो hottest planet of our solar system is Venus बट क्योंकि chronology के कारण आप सभी लोग वहाँ पर put कर रहे थे कि mercury is the hottest planet of our solar system नहीं बेटा mercury हमारे solar system का hottest planet नहीं है ओल्दो sun के वो सबसे नजदिक है बट sun के दूसरा सबसे नजदिक जो Venus है Venus is the hottest planet of our solar system और उसका रीजन यह है कि Venus का जो atmosphere है Venus का atmosphere carbon dioxide से बना हुआ है तो जो Venus planet है Venus planet का atmosphere carbon dioxide से बना हुआ है और carbon dioxide role play करती है green house का जो green house होता है कि sort wave solar wavelength को तो अर्थ पर आने देना बद अर्थ को hit करने के बाद जब वो long wave terrestrial radiation में convert होती है तो यही green house एक blanket की तरह role play करता है और यह उन long waves को बाहर नहीं जाने देता जो carbon dioxide से बना हुआ जो atmosphere है वो atmosphere जब sun से धूप आती है या फिर sun से academic word में कहें तो sun से जो insulation आती है उस insulation को earth surface पर तो आने देता है बट earth surface से उस insulation को वापिस बाहर space में नहीं जाने देता इसलिए जो venus है venus का temperature overall बढ़ रहा है regularly temperature venus का increase हो रहा और उसका region है क्योंकि venus का atmosphere है वो atmosphere carbon dioxide से बना हुआ है जो की एक green house gaze भी है ठीक है उसके अलावा मैंने question पूझा था which is the largest latitude equator is the largest latitude that is 0 degree which is the oldest continent पेंजिया is the oldest continent तो बच्चो आज हम start करते हैं हमारे नई topic से कल हमने देख लिया था कि continental drift theory क्या थी आज हम बात करेंगे post continental drift theory के बारे में वो theories जो की continental drift theory के बात दी गई कुछ ऐसे proof थे जिन्होंने अलफ्रेड वेगनर ने जो theory दी थी उस theory को support करते हैं तो आईए उन प्रूप के बारे में बात करते हैं आईए जानते हैं कि जो forces अलफ्रेड वेगनर ने बताये थे regarding the drifting of continent अगर वो गलत थे तो सही क्या है उन्हें उसी के बारे में हम यहाँ पर discuss करते हैं दे फर्स्ट पोस्ट कोंटिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस वस कॉन्वेक्शनल करेंट थियोरी दी गई थी ऑथर होंस द्वारा यहां पर नाम लिखा हुआ है ओथर होंस नोट कीजिए आप ओथर होंस ने 1930 के अंदर कॉन्वेक्शनल करेंट थिए थी रेडियोएक्टिव इलेमेंट आपस में रियक्शन करने के कारेंट एमपल अमाउंट में हीट एनर्जी जनरेट करते हैं कहां पर अर्थ का जो लोवर मेंटल है यह वाला पोर्शन यहां पर रेडियोएक्टिव इलेमेंट आपस में रियक्शन करके एमपल अमाउंट में हीट एनरजी जनरेट करते हैं और वही हीट एनरजी जब उपर की तरब जाती है तो हीट करती है हमारी अर्थ की क्रस्ट को और जब अर्थ क्रस्ट को हीट करती रेगुलरली तो यहाँ पर एक क्रेग जनरेट कर देती है और फिर यह कॉन्वेक्शनल सेल उसी क्रेग पर जनरेट हुए पेंजिया था वो पेंजिया भी उसी तरीके से तूटा पेंजिया के नीचे चले कॉन्वेक्शनल सेल्स उन कॉन्वेक्शनल सेल्स ने पेंजिया को दो पार्ट में तोड़ दिया कैसे जैसे यह पेंजिया है पेंजिया के नीचे से कॉन्वेक्शनल सेल्स चले उनने इसको दो पार्ट में तोड़ दिया वो जैसे दो पार्ट में तूटा तो नोर्दन पार्ट तो हमारा बन गया बच्चों अंगारा लेंड या फिर लोरेशिया और सदन पार्ट बन गया हमारा गोंडवाना लेंड तो यह थी पोस्ट कॉंटिनेंटल ड्रिप्ट थियोरी के अंदर Convectional Current Theory ये दी गई थी author Holmes द्वारा 1930 में समझ माया इसके आगे हम बात करते हैं ये देख रहे हो आप कि अर्थ के इंटीरियर से लावा आ रहा है और अर्थ की crust को दो पार्ट में तोड़ रहा है और यही लावा इसे push करके दूसरी तरफ लेकर जाएगा प्रेट diverge होगी ठीके पहले तो crack generate होगा crust पर फिर crack generate होने के बाद crust दूर जाएगी और crust दूर मोमेंट करेगी वहाँ से according to Convectional Current Theory which is given by author Holmes इसी के बाद इन्ही की theory को support किया था Harry Hayes ने Harry Hayes ने इन्ही की theory को support करते हुए एक और theory दी थी इसी चीज के regarding जिसे बोला जाता है sea floor spreading theory और sea floor spreading theory में भी exactly same बाते कही कि अर्थ के interior से लावा बाहर आता है लावा बाहर आने के बाद लावा ocean की crust यहाँ पर उन्होंने word change किया जो author Holmes ने कहा था कि continents तूटते हैं इन्होंने बोला कि sea जो समंदर होता इसी type के volcanism के current ocean के अंदर का जो crust है वो crust दूर जाता है धीरे धीरे ocean के अंदर लावा निकला लावा निकलते ही वो लावा क्या push करेगा opposite side तो जैसे opposite side push करेगा तो यह crust ocean के अंदर अंदर दूर जाएगी और जैसे ocean के अंदर crust दूर गई तो जो खाली जगा थी उस खाली जगा में नीचे से आकर लावा जमा हो गया और जो नीचे से इंटीरियर से लावा आकर यहाँ पर accumulate हुआ है वो लावा youngest है क्योंकि वो अब भी बना है जस निकला हुआ है वो यंगेस्ट होगा और जैसे जैसे दूर जाता जाएगा तो thousands of year के बाद वो तो older हो जाएगा और जो अब भी निकला है वो हो जाएगा यंगर तो hairy hairs and dice ने यही concept दिया था कि conventional cells जो ocean के अंदर चलते हैं वो crust को दूर लेकर जाते हैं और जो यहां पर जो vacuum space बच्ती है उस वेखियो space में लावा आकर deposit होता है और जो लावा recently आकर deposit हुआ है वह होगा यंगर लावा और फिर जब प्लेट आगे की तरफ shift होती जाती है, तो होती जाती older, देखो, यहां से लावा निकला, तो यह तो हो गया younger, अभी बना है, और यह जो दूर जा रहा है, it is the older, देख, इन दोनों की size same होगी, इन दोनों की size same होगी, और इन दोनों की size same होगी, reason, यह एकसात eruption होके इतना बड़ा, फिर जब plate दूर खिसक गई, फिर जो eruption हुआ था, उससे पहले उससे यह बना था, और उससे पहले eruption से बना था यह, which one is the oldest, मतलब, interior से लावा आ रहा है, ocean के surface पर जमा हो रहा है, और ocean के surface पर जमा होने के बाद, plates दूर दूर जारी, crust दूर और दूर दूर जाने के current, जो दूर जाती crust है, वो older हो जाएगी, वो जो newly formed है, जो अभी बनी है, वो हो जाएगी younger, समझ भाया, it is the sea floor spreading theory, and it is given by hairy has, इसके बाद हम बात करते हैं, यह जो आपको map दिखाई दे रहा है, इस map के अंदर जो red line से सो हो रहा है, these all are the mid oceanic reach, सारे अंदर जैसे जो इंडिया यहां पर है, यह हमारा प्यारा भारत है, इसके नीचे यह जो ridge है, it is Central Indian Ocean Ridge, यह ridge, फिर इसके बाद, it is Mid Atlantic Ridge, and this one is Pacific Ring of Fire, जो Pacific Ocean है, यह वाला region, Pacific Ocean को Ring of Fire क्यों बोलते हैं, यह हम जानेंगे, फोड़ा धेर ही रखिए, कुछ टाइम बाद हम में पता चल जाएगा, Pacific को Ring of Fire क्यों बोलते हैं, तो यह सारी कि सारी जो red color से आपको जो चीजे दिखाई दे रही है, these all are the Mid Oceanic Ridge, इनी रिज के अंदर से लावा निकल के बाहर आता है, solidify हो जाता है, और फिर लावा दूर दूर जाता है, जैसे कि Convectional Cells Plate को दूर लेकर जा रहे हमने पुराने photos के अंदर जो देखा था, ठीके, तो यह था Mid Oceanic Ridge का diagram, ठीके, ओके, अब इसके बाद हम बात करते हैं, Plate Tectonic Theory, the most acceptable theory, जो हर continent के movement को बताती है, उन continent की movement के साथ-साथ, जो भी relief features बने, उन relief features को बताती है, यह Plate Tectonic Theory, यह Last Theory है, Geomorphology की, मुझे पता है, आप लोग Scientist का नाम याद रख रख कर परेसान हो गए हो, आप लोग बोलते हो कि सर, नाम लिखा कीजिए, Scientist का बिलकुल बच्चो, मैं हर Scientist का नाम स्लाइट के अंदर mention किये हुए हूँ, तो यह जो Plate Tectonic Theory थी, Plate Tectonic Theory दी गई थी, McKenzie, Morgan and Parker के द्वारा, McKenzie, Morgan and Parker ने Plate Tectonic Theory दी थी 1967 में, 1967 में उन्होंने थियोरी दी थी और उन्होंने बताया था कि जो World है, World कई सारी Minor और Major Plates में बसा हुआ है, कुछ Plate जो होती हूँ, बहुत बड़ी-बड़ी होती है, कुछ Plate जो होती हूँ, बहुत छोटी-छोटी होती है, और यह Plates move करती है, कभी Plate एक दूसरे के पास आती है, कभी Plates एक दूसरे इसके दूर जाती है, आपके दिमाग में question आ रहाया पर, यह क्या Plate, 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 Plate बात कर र जनरली कंपोज्ड ओप कोंटिनेंटल एंड ओशनिक लिदोस्फियर मतलब एक मासिव रोग से बना हुआ लिदोस्फियर का स्ट्रक्चर लिदोस्फियर का एक टुकडा उसे हमने नाम दिया है प्लेट जैसे आप यहां पर देख पार हो यह इन तरह है दिसन इस नॉर्थ ऑमेरिकन प्लेट। दिस न्यूरेशियन प्लेटेट। और या पैसिफिक प्लेट। तो इस टाइप से यह leilात बनी होई हैं जो हमारी एर्थ सर्फेस पर आपको प्लेट। नोलते हैं तो आपको प्लेट समझमाया कि जो बड़े-बड़े continent की हिससे होते हैं वड़े-बड़े continent के टुकड़े, जो की हमारे mental के उपर float करते हैं, mental मैंने बताया था, Earth की second layer जो की the semi liquid है जो ना तो पूरा solid है और ना ही liquid है जो प्लास्टिक है नेचर में उस लेयर के उपर फ्लोट करते हैं यह ब्लोक्स और इनी ब्लोक्स को हमने नाम दिया प्लेट यह जो प्लेट वर्ड है प्लेट वर्ड सबसे पहले कोईन किया था जेटी विलसन ने जेटी विलसन ने सबसे पहली बार प्लेट वर्ड दिया था ठी मतलब जिसके ऊपर समंदर तुय इस रिजन इस यूर ओशन प्लेट इंड दिस वन इस यॉर इस चुक्ती आघा तो यहां पर हम बात करते हैं ओशन प्लेट और कॉंटीनेंटल अप्लेट में यहां डिफेरेंस है ठीक है एक एक करके देखते हैं ओंटेनल प्लेट सब्सक्राइब ति जो आप देख पार हो कॉंटीनेंटल प्लेट इस धिक जो सब्सक्राइस सक्सक्राइब मोटी है इसकी जो लाती तो ढेंटाओfig क्योंड जो ऑचे और म송नेंटेंटफिए। 15 to 30 km तो Continental Plate इस थिक एक सेगन ओशनीक प्लेट इस थिन एंड कॉंटिनेंटल प्लेट इस थिक समझ वारा डाइग्राम के अंदर दूसरा ओशनीक जो प्लेट होती ओशनीक प्लेट की डेंसिती होती है 3 gram cubic centimeter and continental plate की density होती है 2.7 gram cubic centimeter ठीक है तो पहला the oceanic plate is thin या फिर thinner and the continental plate is thicker the oceanic plate की density होती ही 3 gram cubic centimeter continental plate की density होती ही 2.7 gram cubic centimeter मतलब यह lighter है और यह denser है एक और इनके color को आप देख पार हो तो color में भी एक और difference देख रहे हो आप लो it is lighter in color the continental crust और the continental plate is lighter in color and the oceanic plate is darker in color lighter and darker ठीक है और एक और major difference जो कि अभी हमने पुरानी flight के अंदर देखा कि यह जो ऑशेनिक plate होती है ओशेनिक plate के अंदर से जब लावा निकलता है solidify हो जाता है तो young plate कोन सी बंगती है oceanic plate तो oceanic plate जहां से लावा निकलके बहार आता है नई rock का formation करता है नई surface का formation करता है वो हो जाएगा यहाँ पर younger या फिर youngest केस्ट वही अगर अगरे अधी हम कोंटिनेंट्स की बात करेंगे तो कोंटिनेंट्स आर कंपेरेटिवली ओल्डर तो continental plate पुरानी होगी और oceanic plate यंगर होगी क्यों क्योंकि ocean के अंदर से वोलकेनों का लावा निकल रहा है और वोलकेनों का लावा यहीं पर एक नई क्रस्ट बना रहा तो यहां की जो प्लेट है वो होगी हमारी यंगर और यहां की जो प्लेट है वो होगी comparatively older ठीक है तो यहां oceanic plate यंगर एंड continental plate older clear एक बार देख लो समझ में आया सभी को ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं कि नेक्स जो यहां पर आपको कई सारी प्लेट्स बता रखी है इन प्लेट्स में हम कुछ minor और कुछ major plate की बात करेंगे there are total seven major plates total seven total seven major plates और minor plates यहां पर है 20 हमारे अर्थ के उपर total seven बड़े बड़े रोक के slips है और 20 छोटे-छोटे ओल्दो जो 20 जो छोटे-छोटे न वह भी इतने छोटे निए हैं कि हम उनको जाकर खरीद ले बहुत बड़े हो थाउजंस ओप स्क्वेर किलोमेटर के यह फिर लेक्स ओप स्क्वेर किलोमेटर के बट जो लार्ज मास है अब हम उन major plates की बात करते सबसे बढ़ा पर जो यहां है और यहां है धरती-चोल में बात कि थी ना तो उसी धरती में पेसिफिक का आधा इससे इधरा आ अधा इधर आ तो फर्स्ट Pacific Plate, फिर फिर्स्ट 12 Strawberry Plate. इन्डो औस्ट्रेलियन प्लेट यंदो यि का पार्ट थे पैले थ्पिद्ड समध्प प्ले और Labour प्लेट।त साथ प्लेट्स आप को दिखाई दे रही है। मैं रिपीट कर रहा हूं फास्ट पेसिफिक प्लेट।ति अदेल्ट सेकें मोर्ड अ मोर्ड। fashioned प्ले तो इस आर दी major plates, major and massive rock slip on the earth surface, और जो minor plates है, minor plates में जुआन्डे, फूका, टेलाडेल, फ्यूगो, नाजाका, कोटिया, इस आर दी minor plates, minor plates के नाम आपको नहीं लेर्न करना है, जब आप current affair में पढ़ते हो कुछ चीजे, और minor plates से related अगर कुछ आता है, तब आपको वहाँ पर question frame हो सकते हैं, आपको चार option दे देंगे, और उनमें से बोलेंगे, इनमें से कौन सी major plate है, तो उनही major plate में से साथ आपको नाम याद होने चीए, जिसमें से आप बता दोगे, कि ये major plate है, ठीके, इसके बाद हम plate के movement की बात करते हैं, कि plate का movement किस तरीके से होता है, तो plate जो हो जो rock का, जो slip मेंने बता है, वो तीन तरीके से movement करता, एक, जब वो आपस में एक दुसरे के pass आएगा, एक, जब वो आपस में एक दुसरे से दूर जाएगा, वो third, जब वो एक दुसरे से सिर्फ और सिर्फ slip pass होगा, मतलब ना pass आना, ना दूर जाना, सिर्फ और सिर्फ अ ओशनिक ओशनिक हो सकती है या फिर एक Continental एकोशनिक cream हो सकती तो पहले divergent मतलब plate का एक दूर जाना दूसरा convergent जिसमें दोनो plate एक दूसरे के पास आती है sobol motor करता है कि जो plate heavier है heavier plate नीचे जाएगी और reci gas उबर चली जाएगी, वो कितनी होगी, वो प्लेट की साइज से पता चल जाता है, तो यहाँ पर होता है, Convergent, Third होता है, Transform, Transform में क्या होता है, Transform जो होता है, Transform के अंदर, प्लेट ना एक दूसरे के पास आती है, ना एक दूसरे से दूर जाती, प्लेट वहीं पर Slip पास होती है, That is the Transform boundary, तो एक एक करके सारी बाउंडरी को हम डिसकस करते हैं, ठीके, सबसे पहले हम बात करते हैं Convergent Boundary की, Convergent Boundary मतलब दो प्लेट का एक दूसरे के पास आना, इसी को हम destructive boundary भी कहते हैं, यह देखो, दो प्लेट एक दूसरे के पास आ रही है, जब दो प्लेट एक दूसरे के पास आएगी, तो यहाँ पर जो Land Mass है, Land Mass अर्थ के अंदर चला जाएगा, और जब वो अर्थ के अंदर चला जाएगा, तो यहाँ पर destruction होगा, इसी लिए हम इसको destructive plate boundary भी कहते हैं, और यही convergent जो होता है, यह convergent 3 type में होता है, उसी convergent के हम बात करते हैं, इतना समझ माया, जब दो प्लेट आपस में आकर collide होगी, तो collision के कारेंट, जो heavier plate है, वो subduction zone में चली जाएगी, subduction zone, वो zone जो plate के नीचे होता है, जब दो plate collide हुई, heavier plate नीचे जाएगी, subduction zone में, this one is the subduction zone, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब plate subduction zone में जारी, it means कि यहाँ पर destruction हो रहा है, तो इस plate का हो जाएगा, यहाँ पर destruction, वो lighter plate उपर आ जाएगी, ठीक है, तो एक एक करके इस plate के बार बता ही थी, एक oceanic plate, दूसरी continental plate, तो जब दोनो ही continental plate हो, और दोनो ही continental plate आपस में टकरा जाए, जब दो continental plate आपस में आकर collide हो जाती है, तो क्या होता है, जब दो continental plate आपस में आकर collide हो जाती है, तो वहाँ पर बनते हैं, fold mountain, या फिर सिर्फ mountain, तो यह जो आपको दिख रहे है, these are the mountains और यह mountains कहां बने हैं जहां पर दो continental plate आपस में आकर collide हो रही है इसका example है the mighty Himalaya Himalaya which is situated in India Nepal, Bhutan and Myanmar China इनके अंदर जो फिला है Himalaya, वो Himalaya दो continental continental plate के collision के कारेंट बसा हुआ है बना हुआ है Indian plate पहले Gondwana का हिस्सा हुआ करती थी पहले Gondwana का पार्ट थी हमने continental drift theory में देखा Gondwana से Indian plate टूटी और उसने उत्तर पूर्व की तरफ North East region की तरफ उत्तर पूर्व की तरफ अपनी दिसा निर्धारित की और उत्तर पूर्व की तरफ उसने जैसे चलना स्टार्ट किया और जब वो जैसे नोर्थ में गई तो एकदम नोर्थ में जाने के बाद वो टकरा गई पहले से मुझूद Eurasian plate से Eurasian plate यहाँ पर Already available थी Indian plate जो थी उसने North Eastward movement किया और North Eastward movement करने के बाद यहाँ आकर वो collide हो गई जैसे Indian plate यहाँ अगर collide हुई तो collision के कारण दोनों plate की जो boundary थी उस boundary पर बने Mighty Himalaya जो कि world की highest mountain range है Mount Everest जिसे सागर मठ भी कहा जाता है जो कि Nepal के अंदर है ठीक है तो जब दो continental continental plate आपस में collide करती है तो वहाँ पर जो resultant landmass बनता है वो resultant landmass होगा हमारा fold mountain यह था हमारी Indian plate का moment यहाँ पर देखो 71 million year ago Indian plate बहुत नीचे थी इवर equator के भी नीचे फिर 55 million year एगो पर equator के पास आ गई थी इंडियन plate 38 million year एगो equator के सिर्फ southern tip इंडियन plate की equator पर थी बाकि इंडियन plate क्रोस कर चुकी थी 10 million year ago 10 million year एगो इंडियन plate कोलाइड हो गई Eurasian plate से और जैसे इंडियन plate Eurasian plate से कोलाइड हुई उस collision के कारेंड यहाँ पर विस्व के सबसे उचे पहाड बने जिनका नाम है हिमालाया यह mountain range start होती है कस्मीर से और यह mountain range चलती है अरुणाचल प्रदेस तक और अरुणाचल प्रदेस के बाद यही mountain range oceanic plate तो oceanic plate heavier है मानते हो हमने पहले discuss किया था कि oceanic plate की density जो है वो है 3 gram cubic centimeter वही continental plate की जो density है it is 2.7 gram per cubic centimeter तो oceanic plate जो की heavier है वो oceanic plate subject करेगी और जो continental plate है continental plate उसके उपर जाएगी तो oceanic plate जो की यहाँ पर subject कर रही है subject करने के बाद यह जो part है यह part जाएगा subduction zone के अंदर जिसे benio of zone भी बोलते है जिसे हम benio of zone भी बोलते है तो यह जो part है oceanic crust का यह move करेगा benio of zone के अंदर benio of zone मतलब mental तो जब यह mental के अंदर जाएगा तो mental के अंदर जाने के कारण mental का temperature जादा है हमने interior of the earth में पढ़ा था तो जब ये mental के अंदर जाएगा तो ये रोक पूरी melt हो जाएगी तो melt हो जाने के कारेंट क्या होगा जब ये रोक melt हो जाएगी तो ये continent के ऊपर निकलेगी volcano के form में जो continents होते हैं उन continents के ऊपर ये volcano की तरह निकल के आईगी और इस तरीके के साथ जब दो continental और oceanic plate contrasting nature है एक continental plate है एक oceanic plate है जब ये दोनों plate आपस में आकर collide होगी तो continental plate के ऊपर fold mountain बनेंगे बट fold mountain के साथ साथ उसी continental plate के ऊपर कई सारी volcanic activities भी होगी जैसे कि Cotopec Sea, Ojas, Del Salado, ये सारी कि सारी volcanic activity हमें Andes mountain range के उपर देखने को मिलती है जब Pacific plate Pacific कोन सी plate है Pacific एक oceanic plate है और South American plate एक continental plate है तो South American plate और Pacific plate जब आपस में आकर collide हुई तो Pacific plate सबडक्ट हो गई South American plate के उपर mountain range बनी उस mountain range का नाम है Andes mountain range याद रखना South America की जो range है जो कि longest mountain range है world की I repeat longest mountain range of the world is the Andes And which one is the highest mountain range of the world The highest mountain range of the world is Himalaya जो हमारे देश के अंदर है ठीक है? जो हमारी country के अंदर है जो हमारे उत्तर में बसा हुआ है तो Himalaya is the highest mountain range And Andes is the longest mountain range जो South America है उस South America के पूरे southern tip पर वसी हुई है Andes mountain range और इसी Andes mountain range के अंदर कोटोपेक्सी, ओजस्डेल, सेलेडो टाइप की कई सारी volcanic activities होती और यह volcanic activity क्यों हुई? क्योंकि subduction zone में Pacific plate गई High temperature के कारण हो melt हुई और melt होने के कारण Continental plate के उपर volcanism हुआ जब pressure बना यहाँपर तेज pressure बना तो pressure बाहर की तरफ निकला इंदा फोमो वोलकेनो याद रखना वोलकेनो जो होती वोलकेनो का होना बहुत जरूरी है आप खुद देखते हो आपने आपके घर में pressure cooker देखा pressure cooker में जब temperature हम बढ़ाते हैं जब हमारे burner को हम high speed पे कर देते हैं अगर उसकी speed तेज कर देते हैं तो धीरे धीरे क्या होता pressure cooker के अंदर pressure बढ़ जाता है city होती है और सारी हवा बहार निकल जाती है बट सोचो अगर city ना बजे हवा बहार ना निकले तो क्या होगा blast उसी तरीके से अर्थ के अंदर से अगर यदि यह volcanism ना हो इस टाइब की volcanic activity ना हो तो यह अर्थ जिसके उपर आप में हम सब है हमारा देश है जिसके अलग-अलग होने में बच्चो आप लोग बेठे हो जिसके अलग एक किसी चोटे से कोने में में आपको पढ़ा रहा हूँ वो फूड जाएगा इसलिए volcanic activity होना जरूरी है इसके बाद हम continental oceanic collision के बाद हम आगे बात करते हैं oceanic oceanic collision के बारे जब दो oceanic oceanic plate आपस में आगर collide होती है तो दोनों हेवियर होती है oceanic plate हेवियर होती है continental plate lighter होती है हमने density की बात की थी बट जिस plate की size ज्यादा है वो plate subject कर जाएगी उसी की density वहाँ पर ज्यादा होगी जो plate size के साथ ज्यादा होगी वो subject कर जाएगी दूसरी plate के अंदर वो जैसे subduction होगा तो यह जो area बन रहा है यह ocean के अंदर की बात कर रहा हूं है पानी के अंदर की दो plate आपस में आकर टकरा है रही oceanic oceanic plate और जहाँ पर collision हो रहा वहाँ पर एक depression create हो रहा यह देखो यहाँ पर एक depression बन रहा oceanic plate और oceanic plate जैसे एक oceanic plate नीचे जाएगी दूसरी oceanic plate के तो यहाँ पर जो depression बन रहा इस depression को हम geography में बोलते हैं trench जो की ocean के अंदर होता जहाँ दो plate आपस माकर collide होती और एक बहुत गहरा हिस्सा होता है world की deepest trench कौन सी है यह मेरा question है आप सभी लोगों से और यह question probability रखता है कि हमारी exam के अंदर भी आ सकता है या तो trench के बारे में पूछ लेंगे वो specific ocean के अंदर है यह trench trench के बारे में कल आप मुझे पता करके बताईएगा कि यह कौन सी trench है जो ocean के अंदर होती है तो यह जो trench है यह trench कब बनती है जब दो plates oceanic plates आकर collide होती है अब इसके बाद हम बात करते हैं divergent plate के बारे में अभी हमने देखी convergent plate convergent plate में क्या देखा plates आपस में आकर collide हो रही है अलग-अलग nature में देखा continental continental plate oceanic continental plate and oceanic oceanic plate अब हम बात करेंगे divergent plate के बारे में कि divergent plate किस तरीके से अपना role play करती है तो divergent plate क्या होता है जब लिदो स्फियर की दो plate एक दूरसे से तूटकर दूर जाती है उसे हम divergent plate बोलते है और यहाँ पर हमने लिखा है constructive boundary इसे constructive boundary क्यों बोलेंगे सोचो क्यों इसे हम constructive boundary बोलेंगे और क्यों हमने convergent plate को destructive boundary कहा आपको पता इसका answer जब दो plate आपस में आकर collide होती है तो एक plate अंदर चली जाती है मतलब क्या हुआ destruction बट जब दो plate एक दूसरे से दूर जाती है जब plate एक दूसरे से दूर मूँ करती है diverge हो जाने के current क्या होता जैसे वो diverge हुई यहाँ पर vacuum की condition बनी यहाँ पर एक एसा area बना जो कि empty है जो खाली है उस खाली area में क्या होगा अंदर से आके lava आ जाएगा क्या हुआ जब plate एक दूसरे से दूर गई तो दूर जाने के current अंदर से निकल के lava आया और lava आकर यहाँ पर accumulate हो गया तो lava के accumulation से क्या हुआ नई plate बन गई यही तो होता है जब plate दूर जाती है या फिर कहीं भी जब volcanism होता है तो वलकेनों के अंदर से जैसे lava निकलता है तो lava के निकलते से ही नई चटान बनती है वेसे जब plate दूर गई और जो बीच में empty space बनी उस empty space में नीचे से निकल के आया lava और इस lava ने यहाँ पर एक नई plate बना दी इसलिए हम divergent boundary को constructive boundary भी कहते हैं यह दो type की होती है इसके बारे में जानते हैं first continental continental divergent continental continental divergent में क्या होता है दो continental plate continental continental divergent में क्या दो continental plate आपस में एक दूसरे से दूर जाए जब दो continental plate आपस में एक दूसरे से दूर जाएगे तो एक दूसरे से दूर जाने के कारेट वहाँ पर जो landmass बनेगा उस landmass को हम बोलेंगे Rift Valley Rift Valley का example आपको Africa के अंदर देखने को मिलेगा Africa जिसे हम dark continent भी कहते हैं Africa जिसे हम under developed continent भी कहते हैं Africa वो continent जिसके उपर से तीनों लाइन पास हुई है Tropic of Cancer Tropic of Capricorn एड़ इक्वेटर उसी अफरीका के अंदर आपको Eastern part of Africa में The Great Rift Valley देखने को मिलेगी तो Great Rift Valley में क्या हुआ Plate diverge हुई जब वो continental block diverge हुआ तो diverge के कारेण वहाँ पर क्या बनी Rift Valley And second is Block Mountain Block Mountain क्या होता है एक तो होती ही Fold Mountain जब Mountain दो plates आपस माए और Collide हो जाए तो उससे बन जाएगी Fold Mountain तो Block Mountain क्या होगी जब एक Pressure लगे Tensional force लगे opposite direction में ये था Compressional force और ये होगा Tensional force तो Tensional force के कारेण जैसे Plate तूट जाएगी तो तूटने के कारेण वो हमें दो अलग-अलग Part में अपीर होगी दो अलग-अलग Raised Part में अपीर होगी और उन्ही Raised Part को हम बोलते हैं Block Mountain जैसे कि ये Plate है ये Plate जब opposite direction में मुवमेंट करती है तो opposite direction में मुवमेंट करने के कारेण यहाँ पर कुछ इस टाइप का shape बन जाता है यह इस टाइप का shape बनता है इसमें जो नीचे वाला area है इस नीचे वाले area को हम बोलते ग्रेबन या फिर Rift Valley जो कि आपको डाइग्राम में या पर दिख रहा और वही जो उपर वाला इस्सा होता जो यह वाला जो surface जो फ्लेट एरिया आपको दिख रहा है इसे हम बोलेंगे host ग्रेबन एंड इस वन इस host ठीक है तो host वाला इलाका यह वाला area और इसी ग्रेबन को हम बोलते हैं रिफ्ट वेली और इसी host को हम बोलते हैं ब्लोक माउंटें तो ब्लोक माउंटें इसी तरीके से बनते हैं कि जब दो एक दूसरे से दूर जाती जब tensional force exert होता है force exert होता है opposite direction में जब conventional cells plate को तोड़ कर दूर लेकर जाते हैं तो दूर ले जाने के कारेंट यहां पर बनता है ब्लोक माउंटें एंड रिफ्ट वेली अच्छा हम बात करते हैं ब्लोक माउंटें और फोल्ड माउंटें में क्या अंतर होता है थोड़ी देर पहले हमने फोल्ड माउंटें भी देखी थोड़ी देर बाद हमने ब्लोक माउंटें भी देखी तो ब्लोक माउंटें और फोल्ड माउंटें में क्या डिफ्रेंस होता है सबसे पहला डिफ्रेंस ब्लोक माउंटें की हाइट जो होती जो उनका altitude होता हो बहु ये बहुत ज्यादा होती है, and height of block mountain is lower, block mountain comparatively कम उची होती है, और जो fold mountain, fold mountain comparatively ज्यादा उची होती, क्यों प्योंकि वो compressional force बनी है, और यह कौन से force से बनी है, यह tensional force से बनी, तो यह दूसरा difference हो गया, It is formed of Compressional force And this one is formed of Tensional force ठीक है Block Mountain बनी ये Tensional force के कारण Hold Mountain बनी Compressional force के कारण fold mountain found on the convergent boundary and block mountains are found on the divergent boundary अब सारी divergent boundary पर block mountain नी मिलते सिर्फ ओसनी है कि लोक माउंटेन मिलती है हमारी continental continental divergent के टाइम पर और fold mountain हमें मिलती है continental continental collision प्लस oceanic continental collision तो continental continental collision के करेंट बना हिमालाय विची स्थी हाइस्ट mountain range ऑप दी वल्ड और oceanic continental के collision के कारेंट बना हमारा दूसरा mountain range जिसे मैंने बोला Andies and Andies is the longest mountain range of the world and Andies is situated in South America and Rockies जो की उसी गड़ पार्ट है Rockies भी उसी टाइप की है कि एक oceanic plate और दूसरी continental plate oceanic और continental plate के collision से दूसरी mountain बनी है Rockies जो की North America के अंदर है तो North America में जो रोकी से हो North American और Pacific plate के कारेंट बनी तो वो भी एक fold mountain है तो दीस हार दी example of oceanic and continental collision and continental continental collision का example Himalaya and European Elves कुछ Block Mountain के example की बात करते हैं Block Mountain का example है Vindhya Chal and Satpura Vindhya Chal जो है और Satpura है इस आर दी old mountain इस आर ओल्डर देन Himalaya हिमालया जो था हिमालया काफी नई mountain है यह सिर्फ और सिर्फ तरसरी एज में बनी हुई है वहीं Satpura और Vindhya Chal जो है इस आर दी older mountain है older than Himalaya हिमालया से यह older है यह यहाँ पर है कुछ इतना वड़ा हिमालया और यह है Vindhya Chal और यह है Satpura इस टाइप का डिफरेंस है इनके बीच में और Vindhya Chal Satpura के बीच से एक river बहती है जिस river को हम बोलते है नर्मदा river नर्मदा river flow करती है बिट्विन Vindhya Chal and Satpura और नर्मदा river ने क्या बना दी है आपर valley तो रिफ्ट वेली बनी नर्मदा की और block mountain बने Satpura और Vindhya Chal एक बार की बात है कि Satpura Vindhya Chal जो था Vindhya Chal को घमन्दा अगया था Vindhya Chal को क्रोध आगया था हिमालय के उपर क्यों? क्योंकि हिमालय कब बना? Tercory period में एक mythology की बात कर रहा हूं हिमालय वेसे बना Tercory period में हिमाले जो है यंग माउंटेन है तो यंग माउंटेन है वो इतनी तेजी से बढ़ रहा था इतनी तेजी से ग्रो कर रहा था तो उसकी इस ग्रोध को देखकर जैसे आप भी पढ़ाई में बहुत ग्रोध करते हो तो कुछ लोग जलते होंगे उसी तरीके से इस हिमाले की बढ विन्दियाचल उन्हों सचा नहीं अब में बड़ा बनूंगा मैं कोसिस करूंगा मैं अपना स्वरूप विस्तार करूंगा में आगे बढ़ा बनूंगा पर उस हिमालए के ऊपर सारे देवी देवता रहते थे थे सभी देविदेवतां रिक्वेस्ट की रिस dealers रिख्वेस्ट से कहा कि आप जाकर प्रिस विंध्याचल को रिक्वेस्ट कीजिए विंध्याचल को सब्सक्रड़ को ओर दीजिए एडवाइस कीजिए कि एसा ना करें तो तो हमाले से उतर के आइन म मैं उत्तरफ उत्तरब्रदेस आई उत्तरब्रदेस के बाद ओर नीचे की तरब आये मद्यप्रदेस के बुंदेल्खन K capitalist region में गयकर पॉर साउत मायत उनको मिली विंध्याचल की रह HOL विंद्याचल रिसी अगस्त को देखकर नतमस्तक हो गया विंद्याचल रिसी अगस्त को देखकर जुक गया वो जैसी रिसी अगस्त को देखकर जुका तो रिसी अगस्त ने उसे आसिरवाद दिया जो भी आसिरवाद दिया होगा विंद्याचल ने बोला मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ तो रिसी अगस्त ने कहा मुझे दक्षिन भारत में जाना है मुझे साउथ इंडिया में जाना है बट तुम्हारी ये माउंटेन तुम्हारा स्वरूप इतना बड़ा है कि मैं तुम्हें पार ही नहीं कर सकता तो विंद्याचल ने गा इतनी सी बात तुन्होंने बोला अभी मैं छोटा हो जाता हूँ विंद्याचल छोटा होगा नतमस्तक हो गया जुग गया रिसी अगस्त के सामने रिसी अगस्त उसे पार किये और पार करने के बाद जैसे उन्होंने पीछे घूम कर देखा तो विंदियाचल फिर से खड़ा हो रहा था तो इसी अगस्त ने सोचा अरे इसे तो धोका हो जाएगा तो इसी अगस्त ने विंदियाचल को बोला कि अरे सुनो अगर तुम फिर से बड़े हो गए और जब मैं लोट कर आया तो फिर मैं तुम्हें केसे पार करूंगा तो विंदियाचल ने बोला कि आप जाईये जब तक आप नहीं आते हो लोटकर दक्षिन भारत से जब तक आप लोटकर नहीं आते हो तब तक मैं नतमस्तक रहूँगा मैं अपना स्वरूप छोटा ही रखूँगा और विंद्याचल छोटा ही रहा रिसी अगस्त गए साउथ इंडिया में रिसी अगस्त साउथ इंडिया में खतम हो गए अब रिसी अगस्त साउथ इंडिया में रुक गए विंद्याचल आज भी उनका इंतिजार कर रहा है कि रिसी अगस्त उनको पार करें विंद्याचल हि के बाद है उसी के बाद यहां पर दूसरी माउंटेन रेंज जिसे ब्लोक माउंटेन हमने कहा है देट इस दी सत्पुडा तो जो नर्मदाद रिवर है नर्मदा रिवर जो अमरकंटक के अनुपूर के अमरकंटक से निकलती है 1124 फिट की उचाई से उसी रिवर के साउथ में उसी रिवर के दक्षिन में है सत्पुडा की माउंटेन रेंज उत्तर में विंध्याचल दक्षिन में सत्पुडा तो दक्षिन में जो सत्पुडा है सत्पुडा की जो घने जंगल है इन घने जंग जी ने कहा हुआ है कि इन वनों के खूब भीतर, चार मुर्गे, चार तीतर, पाल कर निश्चिंत बेठे, विजय वन के बीच बेठे, जोपड़ी पर फूस डाले, गोंड तकडे, गोंड काले, उन्हीं गोंड को बताते उन्होंने सकपूडा के पहाड़ों को बताया है, जो इसा है, तो वो बात हम तब करेंगे, मेरे ख्याल से अब आपको ब्लोक माउंटेन में डिफरेंट समझ में आ गया होगा, कि क्या होती है ब्लोक माउंटेन और क्या होती है फोल्ड माउंटेन बनती है फोल्ड माउंटेन बनती है टेंशनल फोर्स है, फोल्ड माउंटेन ज सबाओ देख से कम होती है जहाँ बात करते oceanic oceanic । डायवर्जेन्ट के बारे में तो जहां पर oceanic oceanic plate का सब्सक्राइज होता है वहाँ पर बंती हाँ मिड oceanic reg profession हमने जो यहां पर पढ़ा था कि कि जब दो oceanic oceanic plate diverge होरी mental से लावा निकल के बहार आ रहा, यहाँ पर solidify हो रहा, तो यहाँ पर जो रोक बनेगी, यहाँ पर जो फिनोमिन, जो land form बनेगा, उस land form का हम क्या नाम देंगे, mid oceanic ridge, और इसी mid oceanic ridge, के पास लावा इखटा होगा, लावा solidify हो जाएगा, नया land form बना लेगा, और इससे पहले इस यंगर, उससे जो थोड़ा दूर है, वो older, और उससे जो जादा दूर है, वो oldest, ठीके, तो इस तरीके से, जब दो plate आपस में diverge होती है, और जो diverge होरी वो plate अगर oceanic plates हैं, तो वहाँ पर हमें mid oceanic ridge देखने को मिलेगी, ठीके, mid oceanic ridge हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी, अब इसके बाद हम बात करते हैं, transform boundary के बारे में, transform boundary एक एसा area होता है, जहाँ पर किसी भी तरीके का कोई collision नहीं होता, किसी भी तरीके का कोई divergeant नहीं होता, plate यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पास होती है, एक plate इस तरफ जारी है, और दूसरी plate इस तरफ जारी, तो plate यहाँ पर सिर्फ पास होती है इस टाइप से इस इस डी डाइवर्जेंट बांटरी डाइवर्जेंट बांटरी में कोई नया लेंडफों नी बनता जैसे हमने बात की थी फोल्ड माउंटेन, रिफ्ट वेली, ब्लोग माउंटेन, mid oceanic ridge, ट्रेंज, इन चीजों की बात की थी ना, एगजिस्टिंग लेंड़्फन फिसंग लेंड़्फन यहां से थोड़ा चीन्ज आया तो यहां पर budget के अंदर एगजिस्टिंग के मार्थप्वेकर आते हैं याद रखना जहां बैसे तो देखो मैंने क्या वोला था कि जितने भी अर्थक्विक है वो सिस्मोलोजी के कारण आते अर्थ के अंदर कुछ disturbance जो होते अर्थ के internal structure के कुछ disturbance के कारण अर्थक्विक आते हैं तो वही जब प्लेट इतने बड़े-बड़े कॉंटिनेंट आपस में एक दूसरे से स्लाइट पास होंगे घरजन करेंगे फ्रिक्षन करेंगे तो पार्टिकल के अंदर जो काइनेटिक आते हैं अब हम बात करते हैं रोक्स के बारे में रोक्स क्या होता है हमारा अभी तक जो हमने देखा वो था में डिखा था अल्फ्रेट वैगनर ने रहे था एक तो टूटा दूबाग में और फिर तूटता गया तूटता गया और बने साथ कंटिनेंट्स फिर हम ने उसके अंदर कुछ से में लाया कि जि स्चोंविड चाशा friendships उप्थिसा शिम turbine दों कि डिपोजिशन ओप कॉल और अंटाक्तिका उसी के बाद हमने एक और पॉइंट यहां पर देखा था प्लेजर डिपोजिट कि प्रीशियस मेटल का एपार्ट ऑब दी ओशन डिपोजिशन होना सेम टाइप में सेम वेन के अंदर तो वह बाते कही थी अल्फ्रेड वेगनर उन जो पूँप उन्होंने दीए थे वो पूँप सही नहीं थे तो इसलिए उनकी थियोरी जो थी वो थोड़ी नकार दी गई थी वहाँ पर new rocks का formation होता है दूसरा उनके अलावा hairy haze थे उन्होंने ocean के अंदर यही phenomenon बताया उन्होंने mid oceanic reach का बताया उन्होंने बताया कि जो oceanic rocks होती है वो younger होती है और continental rocks जो होती है वो older होती है यह बताया hairy haze ने फिर McKenzie, Morgan and Parker बताया कर इन तीनों ने मिलकर प्लेट टेक्टोनिक की थेयोरी दी जिस प्लेट टेक्टोनिक को थेयोरी को हमने इतना discuss किया जिसके अंदर हमने convergent, divergent, transform, boundary के बारे में बात की अब हम यहाँ पर बात करते हैं रोक के बारे में रोक्स क्या होती है रोक्स इस एग्रीगेट of one or more minerals एक से अधिक mineral के aggregation को हम रोक्स बोलते हैं जैसे कि सिलिकोन, Aluminium यह सब मिलते हैं एक अलग रोक बनती है जब सिलिकोन and Magnesium मिलते हैं तब एक अलग रोक बनती है जब सिलिकोन और Aluminium और Magnesium और Iron जब सब एक में मिल जाते तब अलग-अलग रोक बनती तो इस टाइब से अलग-अलग mineral के aggregation के कारेंट ross बनती है रोक्स जो होती है Earth क्रस्ट के ऊपर होती है कि जो Earth क्रस्ट है Earth क्रस्ट पूरी की पूरी रोक से बनी हुई ए और अर्थ क्रस्ट के ऊपर रखे उए पत्थर, अर्थ के इंसाइट, सब कुछ रोक्स है, अर्थ क्रस्ट जिसके ऊपर हम चल रहे हैं, जो के ब्रिटल है, जो क्रिस्टलाइन है नेचर में, इसी के बाद कुछ रोक जो होती है वो hard होती है like granite और कुछ रोक जो होती है वो soft होती है like sand, clay, loamy यह जो होती है यह सब soft होती है इसको ऐसे आराम से तोड़ा जा सकता है और और चोटे-चोटे particle में convert किया जा सकता है जिससे उसका geomaterial change किया जा सकता है किसका? कुछ रोक का जो की soft रोक होती है वोहीं कुछ hard and brittle रोक होती जैसे की granite है और यह जो रोक होती है इनको हतोडों से तोड़ना पड़ता है ठीक है? तो these are hard रोक रोक्स are converted into soil as a result of pedogenesis बच्चों, pedogenesis एक process है soil के बनने को pedogenesis कहा जाता है जब बड़ी बड़ी चटाने तूटती है और तूटने के बाद वो छोटी छोटी धूल के कड़ों में बढ़ जाती है छोटी छोटी धूल हो जाता है और clay हो जाती है sand हो जाती है उसी को हम बोलते हैं pedogenesis soil का बनना रोक का तूटना रोक का तूटके छोटे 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 particles में convert होना और वही छोटे छोटे particles का फरदर rocks में convert होना तो इस इस दी pedogenesis and scientific study of the soil is pedology pedology study of soil और soil कैसे बनती है अभी हमने देखा rocks जो होती वो तूट जाती रोक की weathering हो जाती है और उसी weathering के कारण soil का formation होता है इसके बाद हम आगे देखते है तीन टाइप की रोक होती है याद रखना important point है NDA 2019 के अंदर यहां से question पूछा गया है कि कौन-कौन सी रोक इसमें से आती है तो एक-एक चीज़े आपको यहां पर जानना जरूरी है कुछ रोक के बारे में बता रहा हूँ igneous रोक जो की सबसे पहले आपको दिखाई दे रही है igneous रोक is the primary रोक igneous रोक is the primary रोक जब वोलकेनों से लावा निकलके बाहर आता है और बाहर आते ही जैसे वो solidify होता है solidify होने के current जो रोक बनती है उस रोक को हम नाम देते हैं igneous रोक और igneous रोक के एक्जामपल है endecide, gebro, and granite याद रखना यह एक्जामपल आपको याद रखना है question example से ही पूछा था कि which is the example of sedimentary रोक कौन सा इन में से sedimentary रोक मतलब इन सभी के एक एक option उठाए थे exam के अंदर और पूछा था इन में से कौन सी organically formed है sedimentary रोक तो उसके बारे में हम बात करेंगे next metamorphic रोक, metamorphic रोक क्या होती, igneous रोक समझ माया जब अर्थ के interior से लावा बहार आता है बहार आकर solidify होता है और solidify हो जाने के बाद जो उससे रोक्स बनती है उन रोक्स को हम igneous रोक कहते हैं उन्ही रोक्स को हम basement रोक कहते हैं उन्ही रोक्स को हम primary रोक कहते हैं igneous रोक के बाद अगर igneous रोक को हम बहुत temperature दे, बहुत pressure दे, तो igneous rock के अंदर जो भी particles है, वो particles अपनी physical and chemical property change कर लेंगे, और अपनी property change करने के कारण, वो बन जाएंगे metamorphic rock, metamorphic rock केसे बनती है, igneous rock plus high temperature and high pressure, high temperature और high pressure अगर igneous rock को दे उगे, तो यह बन जाएगी metamorphic rock, तो igneous rock के बाद के से metamorphic rock बनती है, इतना आपको समझ माया, igneous से metamorphic, फिर अगर igneous rock है, suppose करो यह एक चटान है, इस mountain के उपर, रोज बारिस हो रही है, समझे रोग, इस mountain के उपर रोज बारिस हो रही है, रोज यहां से हवा चल रही है, तो रोज बारिस जब इसके उपर होगी, तो धीरे धीरे क्या होगा है यह आपर, यह mountain erode हो जाएगी, इसका geomaterial कम हो जाएगा, इसके particles छोटे आने के कारण यह धीरे धीरे टूट टूट के नीचे आ जाएगी और फिर जो नदी आओगी उन छोटे-छोटे टुकडों को बहा कर अपने साथ लेकर जाएगी और जब वो लो लाइंड एरिया के अंदर जाएगी एसा एरिया जहां पर स्लोप हो उस लोपी एरिया के अंद क्या हुआ एक माउंटेन थी माउंटेन के उपर से पत्थर टूटकर नीचे गिर गया और उसी पत्थर के पास नदी बहरी थी तो नदी उस पत्थर को अपने साथ बहा कर बहा कर बहा कर लुड़का कर आगे धका कर कहां लेकर गई बहुत दूर वो जब काफी दूर लेकर गई तो दूर ले जाने के बाद नदी का भी potential खतम हो गया कि फर्दर वो उसको और केरी करें क्यों क्योंकि नदी पहले छोटी थी अब नदी बड़ी हो गई है जब रिवर बड़ी हुई और उसका potential जो था जो पहले छोटे से एरिया से प्रेशर से निकलता था वो बड़े के एरिया में जाता है तो उसने जगे वाटर को ले जाकर उस पत्थर को ले जाकर डॉप कर दिया वो जैसे पत्थर के उपर दूसरे पत्थर आये इस टाइप से कई सारे पत्थर मिले और उनसे मिलकर बनी sedimentary rock तो sedimentary rock का example है sandstone, limestone and chalk these are the example of sedimentary rock पहले हमने देखा igneous rock अर्थ के interior से लावा निकलता solidify होता और solidify हो जाने के current जो उससे rocks बनती है उन rocks को हम बोलते हैं igneous rock दूसरा हमने देखा metamorphic rock metamorphic rock क्या होती है उसी igneous rock को जब हम high temperature और high pressure provide कर दे तो igneous rock के particles अपनी property को change कर लेंगे और property को change करने के बाद वो convert हो जाएंगे metamorphic rock के अंदर और जब igneous और metamorphic rock के उपर बारिस होगी वो बारिस करके जब वो rock का geomaterial को तोड़ कर वो अपने साथ बहा कर लेके जाए और किसी low-land area के अंदर deposit कर दे तो डिपोजिशन के बार-बार डिपोजिशन बार बार डिपोजिशन से जो rock बनेगी वह होगी sedimentary rock sedimentary rock होती हो layers में मिलती याद रखना sedimentarystone rock जो होती स्ट्रेटा में मिलती है स्ट्रेटा मतलब layer स्ट्रेटा मतलब layer तो चल्खेव आन्दर बीयों है और वह सभी इस रोक के अंदर डिपोजिट होता है जब नदी अपने साथ इन चीजहों को ले कर जाएगे तो यह लो-लाइंड Side-Dust होने के स्टेर्श और यहां पर हो सब았어 living or dead organism किसी area के अंदर deposit हो जाएंगे deposit हो जाने के current क्या होगा thousands of year के बाद thousand degree temperature के बाद वो convert हो जाएंगे fossil fuels में और fossil fuels में convert होने के बाद हमें यह पता चलेगा कि इस sedimentary rock के अंदर पोजिल्स प्रेजेंट होते हैं sedimentary rock के अंदर हमें फोजिल्स मिलते हैं क्यों क्योंकि sedimentary rock कैसे बनी है river के movement के कारेंट बनी river एक area से निकली और दूसरे area तक जब अपनी journey complete कर रही थी तो जरनी के दोरान river ने अपने रास्ते में आए वे सभी पेड़ पोधव सभी मरे हुए जिवों के हड्डियों को अपने साथ लेकर गई और इस low-lined area के पास ले जाकर deposit कर दी और उसी deposition के ज्यादा time तक अर्थ के अंदर रहने के कारण ज्यादा temperature में रहने के कारण वो convert हो गए fossil fuel के अंदर तो यह होता है sedimentary rock sedimentary rock का example देख लो चाक, sandstone and limestone अब कुछ questions discuss करते हैं हम वीडियो के end में ठीक है तो पूरानी वीडियो में भी मैंने आपको कुछ questions दिये थे आज भी हम कुछ questions की बात करते हैं तो कुछ questions की बात करते हैं कुछ questions को discuss करते हैं सबसे पहला question मेरा which discontinuity present between the mental and core यह मैं अर्थ के interior की बात करना हूं अर्थ के interior में जो crust है mental है core है उहां पर mental और core की बीच में कौनसी discontinuity आती है को नरोड मोहरोविक गटनबग या फिर none of these इन में से कोई नहीं है इसका example आपको comment box के अंदर करना इसका answer आपको comment box के अंदर देना है next question what is the density of earth inner core अर्थ का core को भी मैंने दो पार्ट में बाटा था एक outer core और एक inner core outer core और inner core के बीच में भी एक discontinuity थी एक बार पुराने lecture को देखना अपने notes को देखना पुराने lecture में आपने देखा था कि जो inner core और outer core उसके बीच में discontinuity थी और वही discontinuity अलग करती है इनको तो यहां पर हम inner core के अंदर बात करेंगे कि inner core की density क्या होती क्या 3 ग्राम 5 ग्राम 11 ग्राम 15 ग्राम क्यों सेंटीमेटर इन में से जो भी आंसर है आप लोगों को वह comment box में देना है next polar fleeing force जो कल हमने बात कि थी जो अल्फ्रेड वेगेनर ने बताया था कि polar fleeing force is responsible for the drifting of the continent वो polar fleeing force क्या होता है वह polar fleeing force क्या gravitational force होता अर्थ का centripetal force होता अर्थ का centrifugal force के कारण होता अर्थ के या फिर इन में से कोई नी जो भी आंसर होगा वो आंसर आपको comment box के अंदर करना है फिर इसके बात नेक्स क्योशन कल मैंने seismic waves के बारे में आपको बताया था बच्चो उस seismic waves के अंदर हमने Discuss किया था अर्थु एक कर्थी के बारे में और में आपको एक structure बताया आपको बताया था के से अर्थक्वेक आता है जिस पॉइंट से अर्थक्वेक ओरिजनेट होता है उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं फिर अर्थक्वेक वेव सर्फेस तक जाती है उन वेव को हम क्या बोलते हैं तो आप को यह बताना है दा पॉइंट इंसाइड दी from where earthquake originate उस point को हम क्या बोलते हैं epicenter, focus, earth center या फिर earthquake center इनमें इस कोई एक है जिसे मैंने hidden point का नाम दिया था आपको उसका answer comment box में करना और मैं guarantee लेता हूँ कि आप इसका सही answer करोगे इसके बाद next which one of the following planet rotate east to west इन सारे planets में से कौन से planet है जो east to west rotate करते हैं मैंने बताया था अर्थ के उपर जितने भी planet से, वो सारे planets west to east से जाते हैं अर्थ नहीं, हमारे solar system में जितने भी planet से सारे planets west to east जाते हैं, तो ऐसे कौन से planet है जो east to west जाते हैं दो नाम बताये थे, उन दो में से एक यहाँ पर option के अंदर है तो आपको बताना है Mercury है Venus है अर्थ है या फिर Mars है कौन से प्लानेट है जो की East to West rotate करते हैं next question यह question एंडिये में 2019 में पूछा हुआ है 2019 की जो एंडिये की exam थी उस exam के अंदर यह question पूछा हुआ था which one of the following sedimentary rock is organically formed इन में से कौन सी sedimentary रोख है जो की organically बनी हुई है आपने पुरा अभी थोड़ी देर पहले मैं ने जब rock system बताया था तो rock system के अंदर मैंने जिक्र किया था कि कौन सी sedimentary rock है जो की organically बनी थी या फिर इसी कौन सी sedimentary rock है जो वही सेडिमेंटर रोक इन में से कोई एक है आपको पता करना है जो आपको वहां पर भी मिल जाएगा और आपको खुद भी पता करना तो यह हमारी एक्जाम के अंदर पहले भी पूछा हुआ है इसका आंसर आप लोग कॉमेंट बोक्स में करना शेल है चर्ट है है या फिर चौक ह इन में से कौन सी है जो की सेडिमेंटरी रोक से बनी हुई है ठीक है तो इतने सारे क्योशन्स आपको करने हैं इसी के साथ हमारा वीडियो कंप्रीट होता है हमने आज काफिस ज्यादा सारी चीज़े डिसकस की आप वीडियो को बार बार देखना पोस्कर करके देखना समझ सब्सक्राइब नाच चीज़ों को उनके नोट्स बनाना इसी के साथ में प्रेजेंटेशन को एंड करता हूं जैहिन दोस्त